सर्दियों के मौसम में सेहत मंद रहने के लिए डाइट में हिल्दी चीजों को जरूर शामिल करें दोस्तों ऐसे में पालक एक हरी पत्तेदा सबजी है जिसे सेहत के लिए बेहत गुड़कारी माना जाता है सरदियों के मौसम में हमारी immunity काफी कमजोर पढ़ जाती है ऐसे हम पालक के कुछ benefit से बताएंगे को fiber iron का अच्छा source माना जाता है तो दोस्तों immunity को मजबूर करने के लिए पालक का 7 जरूर करें दोस्तों इस वीडियो में अब हम पालक खाने के benefit से बताएंगे सरदियों की सुरुवात हो गई है मौसम में बदलाव होते ही सबसे ज़्यादा असर हमारी सेहत पर पढ़ता है सरदियों के मौसम में हमारी immunity काफी कमजोर पढ़ जाती है जिसके चलते हम जल्दी बीमारियों के गिरत में भी आ जाते हैं सर्दियों के मौसम में सेहत मंद रहने के लिए डाइट में हिल्दी चीजों को जरूर सामिल करें पालक बेंटर बेजिटेबल में ऐसी हरी पत्तेदा सब्जी है जिसे सेहत के लिए बेहत लाबकारी माना जाता है पालक में पर्यावत मातरा में इंटियुए अक्सिडन्ट होते हैं पालक में पाये जाने वाले तत्तों में मुक्ही रूप से कैल्सियम, शोडियम, क्लोरिन, फासफोरस, लोहा, खनिज, लमड, प्रोटीन, आइरन, बिटमिन, और बिटमिन सी भरपूर मातरा में पाए जाते हैं तो दोस्तों सर्दी के मौसर में पालक को आप डाइट में कई तरह से सामिल कर सकते हैं जैसे सबजी, सूप, जूस, पराठा, कचवड़ी, पकवड़ी या फिर इसे कच्चा जूस बना सकते हैं कोई सी स्मूधी बना सकते हैं दोस्तों पालक के हम और फायदे बताएंगे जैसे कि मोटापा सर्दियों के मौसर में हम सब को गर्म गर्म फ्राइड चीजें खाने का बहुत मन करता है जिसका सीधा असर हमारे वजन पर पड़ता है तो अगर आप भी समस्चा से जूच रहे हैं तो आप अपनी डाइट म की मात्रा अधिक और कलोरी बहुत ही कम पाई जाती है जो वजन को कम करने में काफी मतangoर हो सकती है दोस्तों पालक में विटमीन और की Maatran भरपूर होती है बिटमिनC के लिए अच्छा माना जाता है उत्व के मौत को पालक को डाइट में सामिलकर इम्म्माज़ी को मजबूत बना सकते हें दोस्तों पाचन के लिए भी पालक को बहुत ही अच्छा सोस माना जाता है पालक को फाइबर आरन का अच्छा सोस माना जाता है फाइबर पाचन को बेहतर रखने में मददगार है अगर आप पाचन समंधी समस्या से परिसान है तो आप पालक का सेवन कर सकते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने पालक के बहुत सारे बेनी फिर्ट से बताए हैं जो कि सर्दियों के मौसम में आपके लिए काफी मददगार हो सकती है दोस्तों आज कल कोविड के बहुत सारे नए-नए बेरियंट आ रहे हैं ऐसे में हमारी इम्मून्टी मजबूत लगी हो तो आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड सेयर जरूर करें थांक्स पार वाचिंग